नमस्कार सबको। जैसा कि आपको पता है, जल्द ही बीपीएससी से प्रधानाध्यापक एवं प्रधान शिक्षक की बहाली होने जा रही है, जिसके लिए पूर्व में बीपीएससी से संपन्न हुए शिक्षक परीक्षा का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आप सबों को रूबरू कराने जा रहा हूँ। आप चाहें तो एक से सौ तक नंबरिंग कर लेंगे और आंसर अपना लिखते चलेंगे और अंत में मूल्यांकन कर देखेंगे कि कितना सही आप जवाब दे पाएँ। चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। आज का पहला सवाल, सम्राट अशोक ने अपनाया ऑप्शन ए इस्लाम धर्म, ऑप्शन बी जैन धर्म, ऑप्शन सी बौद्ध धर्म, ऑप्शन डी ईसाई धर्म। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी बौद्ध धर्म। अशोक बौद्ध धर्म अपनाया था, वहीं उसके अशोक के पिता बिंदुसार ने आजीवक संप्रदाय के अनुयायी थे और अशोक के दादा चंद्रगुप्त मौर्य जैन धर्म के अनुयायी थे। मौर्य वंश के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य थे और मौर्य वंश के अंतिम शासक बृहद्रथ था। नेक्स्ट सवाल, दूसरा सवाल, कौटिल्य ने रचना की option A Arthashastra, option B Manusmriti, option C Atharvaveda, option D Ramayana. सही जवाब ऑप्शन ए अर्थशास्त्र। कौटिल्य को विष्णुगुप्त और चाणक्य के नाम से भी जाना जाता है। कौटिल्य द्वारा लिखित पुस्तक अर्थशास्त्र का संबंध राजनीतिक शास्त्र से है। अगला सवाल, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का दरगाह स्थित है। Option A Ajmer, option B Banaras, option C Delhi, option D Hyderabad. सही जवाब ऑप्शन ए अजमेर। भारत में सूफी मत के चिश्ती सिलसिला की स्थापना का श्रेय ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती को दिया जाता है। उन्होंने 1236 ईस्वी में अपने शरीर का त्याग किया था। चलिए चौथा सवाल, अमीर खुसरो किसके शिष्य थे? Option A Khwaja Bakhtiyar Kaki, option B Khwaja Moinuddin Chishti, option C Sheikh Nizamuddin Auliya, option D Sheikh Salim Auliya. सही जवाब ऑप्शन सी शेख निजामुद्दीन औलिया। अगला सवाल, पांचवा सवाल, दिल्ली के लाल किले का निर्माण करवाया था। Option A Alauddin Khilji, option B Shahjahan, option C Firoz Shah Tughlaq, option D Sher Shah Suri. सही जवाब ऑप्शन बी शाहजहां। दिल्ली की लाल किला, जामा मस्जिद तथा आगरा में ताजमहल, मोती मस्जिद जैसी कलात्मक इमारतों का निर्माण शाहजहां के द्वारा ही करवाया गया था। नेक्स्ट सवाल, छठा सवाल, सर सैयद अहमद खान संस्थापक थे। ऑप्शन ए अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय, ऑप्शन बी बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, option C Jamia Millia Islamia, option D Osmania विश्वविद्यालय। सही जवाब ऑप्शन ए अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय।
सातवां सवाल, दिल्ली के अंतिम मुगल बादशाह थे। Option A Aurangzeb, option B Bahadur Shah Zafar, option C Farrukhsiyar, option D Muhammad Shah. सही जवाब option B Bahadur Shah Zafar. Next सवाल, आठवां सवाल, कस्तूरबा गांधी किसकी धर्मपत्नी थी? Option A Firoz Shah Gandhi, Firoz Gandhi, option B Mahatma Gandhi, option C Morarji Desai, option D Rajiv Gandhi. सही जवाब option B Mahatma Gandhi. Next सवाल, नौवां सवाल, प्लासी का युद्ध कब हुआ था? ऑप्शन ए पंद्रह सौ सत्तावन में, ऑप्शन बी सोलह सौ सत्तावन में, ऑप्शन सी सत्रह सौ सत्तावन में, ऑप्शन डी अठारह सौ सत्तावन में। सही जवाब ऑप्शन सी सत्रह सौ सत्तावन में। नेक्स्ट सवाल, दसवां सवाल, भारत को स्वतंत्रता प्राप्ति हुई थी। ऑप्शन ए दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर, ऑप्शन बी चौदह नवंबर अठारह सौ नवासी, ऑप्शन सी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, ऑप्शन डी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। सही जवाब ऑप्शन सी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस। नेक्स्ट सवाल, ग्यारहवां सवाल, यदि हमारे माता पिता दोनों अथवा दोनों में से कोई एक भारतीय नागरिक हैं तो हम हो जाते हैं। ऑप्शन ए जन्मजात नागरिक, ऑप्शन बी प्राप्त की हुई नागरिकता, ऑप्शन सी विदेशी नागरिक, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। सही जवाब ऑप्शन ए जन्मजात नागरिक। नेक्स्ट सवाल, बारहवां सवाल, लोकतांत्रिक सरकार वह शासन व्यवस्था है जिसमें ऑप्शन ए सामान्य नागरिकों की भागीदारी होती है, ऑप्शन बी सामान्य नागरिकों की भागीदारी नहीं होती है, ऑप्शन सी तानाशाही शक्तियां हावी होती है, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं, कोई संविधान नहीं होता। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए समान नागरिकों की भागीदारी होती है। तेरहवां सवाल, बड़े नगरों में स्थानीय स्वशासन की संस्थाएं कहलाती है। ऑप्शन ए नगर निगम, ऑप्शन बी ग्राम सभा, ऑप्शन सी पंचायत, ऑप्शन डी जिला परिषद। सही जवाब ऑप्शन ए नगर निगम। चौदहवां सवाल, पंचायत समिति के प्रशासन को प्रबंधक प्रबंध एक सरकारी अफसर करता है जिसे कहते हैं। ऑप्शन ए प्रखंड विकास पदाधिकारी BDO, option B deputy commissioner, option C municipal commission commissioner, option D sarpanch. सही जवाब ऑप्शन ए प्रखंड विकास पदाधिकारी बीडीओ। पंद्रहवां सवाल, भारतीय संविधान के जनक है। Option A Bal Gangadhar Tilak, option B Subhash Chandra Bose, option C B R Ambedkar, option D Rajendra Prasad. सही जवाब हो जाएगा option C doctor Bhimrao Ambedkar. सोलहवां सवाल, भारतीय संविधान ने भारतीय नागरिकों को कितने मौलिक अधिकार प्रदान किए हैं? ऑप्शन ए दो, ऑप्शन बी चार, ऑप्शन सी छः, ऑप्शन डी आठ। सही जवाब ऑप्शन सी छः। नेक्स्ट सवाल, सत्रहवां सवाल, चौदह बरस से कम आयु के बहुत से गरीब बच्चे पटाखे बनाने वाले कारखानों में काम करते हैं। इन कारखानों में बच्चों को काम देने के देने से किस मौलिक अधिकार का उल्लंघन होता है? ऑप्शन ए समानता का अधिकार, ऑप्शन बी शोषण के विरुद्ध अधिकार, ऑप्शन सी स्वतंत्रता का अधिकार, ऑप्शन डी संस्कृति तथा शिक्षा संबंधी अधिकार। सही जवाब ऑप्शन बी शोषण के विरुद्ध अधिकार। अठारहवां सवाल, लोकसभा का कार्यकाल है? ऑप्शन ए तीन साल, ऑप्शन बी चार साल, ऑप्शन सी पाँच साल, ऑप्शन डी छः साल। सही जवाब ऑप्शन सी पाँच साल। नेक्स्ट सवाल, उन्नीसवां सवाल, राष्ट्रीय जनता दल के नेता है? Option A Kalyan Singh, option B Lalu Prasad Yadav, option C Mayawati, option D Mulayam Singh Yadav. उस समय के स्थिति से बी ऑप्शन सही होगा, अभी तेजस्वी प्रसाद यादव है। चलिए नेक्स्ट सवाल, बीसवां सवाल, भारत के राष्ट्रपति को पद की शपथ कौन दिलवाता है? Option A chief election commissioner, option B supreme court के मुख्य न्यायाधीश, ऑप्शन सी चीफ मिनिस्टर मुख्यमंत्री, ऑप्शन डी प्राइम मिनिस्टर प्रधानमंत्री। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश। इक्कीसवां सवाल, जनसं-, जनसंख्या के संदर्भ में भारत का विश्व में स्थान है? ऑप्शन ए पहला, ऑप्शन बी दूसरा, ऑप्शन सी तीसरा, ऑप्शन डी पांचवा। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी दूसरा। नेक्स्ट सवाल, बाईसवां सवाल, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में ऑप्शन ए राज्य आर्थिक मामलों में हस्तक्षेप करता है, ऑप्शन बी वित्त मंत्री अर्थव्यवस्था को नियंत्रित करता है, ऑप्शन सी बैंकों का अर्थव्यवस्था पर नियंत्रण होता है, ऑप्शन डी इनमें से कोई भी अर्थव्यवस्था को नियंत्रित नहीं करता है। सही जवाब ऑप्शन डी इनमें से कोई भी अर्थव्यवस्था को नियंत्रित नहीं करता है। तेईसवां सवाल, भारत में अधिकांश अदृश्य बेरोजगारी पाई जाती है? ऑप्शन ए कृषि में, ऑप्शन बी उद्योग में, ऑप्शन सी व्यापार में, ऑप्शन डी यातायात में। सही जवाब ऑप्शन ए कृषि में। चौबीसवां सवाल, वर्तमान पंचवर्षीय योजना कौन सी है? ऑप्शन ए दूसरी, ऑप्शन बी तीसरी, ऑप्शन सी छठी, ऑप्शन डी नौवीं। सही जवाब उस समय की स्थिति से ऑप्शन डी नौवीं। अभी बारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि इकतीस मार्च से 2017 को समाप्त हो चुकी है तथा देश में पंचवर्षीय योजना की परंपरा भी समाप्त हो गई है। इसके जगह पर नीति आयोग कार्य कर रही है। नेक्स्ट सवाल, पच्चीसवां सवाल, निम्नांकित फसलों में से कौन सी फसल नकदी फसल के रूप में जानी जाती है? ऑप्शन ए चावल, ऑप्शन बी गेहूं, ऑप्शन सी बाजरा, ऑप्शन डी कपास। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी कपास।
अगला सवाल, छब्बीसवां सवाल 1970 से 1986 के मध्य में भारत में कोयला के उत्पादन में वृद्धि हुई। ऑप्शन ए 122 प्रतिशत, ऑप्शन बी 209 प्रतिशत, ऑप्शन सी 222 प्रतिशत, ऑप्शन डी 500 प्रतिशत। सही जवाब ऑप्शन ए 122 प्रतिशत। नेक्स्ट सवाल, सत्ताईसवां सवाल, आर्थिक विकास के दृष्टिकोण से भारत की गिनती होती है। ऑप्शन ए पिछड़े राष्ट्र के रूप में, ऑप्शन बी विकसित राष्ट्र के रूप में, ऑप्शन सी विकासशील राष्ट्र के रूप में, ऑप्शन डी अर्ध विकसित राष्ट्र के रूप में। सही जवाब ऑप्शन सी विकासशील विकासशील राष्ट्र के रूप में। नेक्स्ट सवाल, अट्ठाईसवां सवाल, भारत बाहुल में आयात करता है। Option A jute, option B LPG, option C नमक, ऑप्शन डी चाय। सही जवाब ऑप्शन बी एलपीजी। नेक्स्ट सवाल, उनतीसवां सवाल, भारत में उपभोक्ता अधिनियम कब पारित किया गया? ऑप्शन ए उन्नीस सौ तिरासी, ऑप्शन बी उन्नीस सौ छियासी, ऑप्शन सी उन्नीस सौ पंचानवे, ऑप्शन डी उन्नीस सौ संतानवे। सही जवाब ऑप्शन बी उन्नीस सौ छियासी। नेक्स्ट सवाल, तीसवां सवाल, उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत की कुल जनसंख्या थी। ऑप्शन ए सत्तर करोड़, ऑप्शन बी चौरासी दशमलव चार करोड़, ऑप्शन सी नब्बे करोड़, ऑप्शन डी चौरानवे करोड़। सही जवाब ऑप्शन बी चौरासी दशमलव चार करोड़। 2011 की जनगणना के अंतिम आंकड़ों के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या बारह दस छप्पन पंचानवे तिहत्तर है। नेक्स्ट सवाल, इकतीसवां सवाल, सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बनाया जा रहा है? Option A Betwa, option B Kaveri, option C Narmada, option D Sabarmati. सही जवाब ऑप्शन डी। इसे इस तरह से याद रख सकते हैं, सरदार नरम होता है, सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी पर। चलिए नेक्स्ट सवाल, बत्तीसवां सवाल, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? ऑप्शन ए सशस्त्र सेनाएं, ऑप्शन बी साहित्य, option C film, option D खेलकूद। सही जवाब ऑप्शन सी फिल्म।
नेक्स्ट सवाल, किस राज्य में एलोराएं एलोरा की गुफाएं स्थित है? Option A Andhra Pradesh, option B Karnataka, option C Madhya Pradesh, option D Maharashtra. सही जवाब ऑप्शन डी महाराष्ट्र। चौंतीसवां सवाल, संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति कौन है? Option A Kofi Annan, option B Bill Clinton, option C Tony Blair, option D Margaret Thatcher. उस समय सही जवाब उस समय के दृष्टिकोण से बी बिल क्लिंटन। वर्तमान में संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन है। नेक्स्ट सवाल, पैंतीसवां सवाल, बिहार के मुख्यमंत्री है? Option A Jagannath Mishra, option B Lalu Prasad Yadav, option C Nitish Kumar, option D Rabri Devi. सही जवाब ऑप्शन सी नीतीश कुमार। वर्तमान में बिहार के मुख्यमंत्री है नीतीश कुमार। उस समय के दृष्टिकोण से राबड़ी देवी था, वर्तमान में नीतीश कुमार है। चलिए नेक्स्ट सवाल, छत्तीसवां सवाल, जॉर्ज फर्नांडिस है। ऑप्शन ए केंद्रीय गृह मंत्री, ऑप्शन बी केंद्रीय रक्षा मंत्री, ऑप्शन सी केंद्रीय वित्त मंत्री, ऑप्शन डी केंद्रीय रेल मंत्री। उस समय के दृष्टिकोण से ऑप्शन बी केंद्रीय रक्षा मंत्री। ऐसे वर्तमान में भारत के केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह है। राजनाथ सिंह रक्षा मंत्री। चलिए नेक्स्ट सवाल, सैंतीसवां सवाल, उन्नीस सौ निन्यानवे में कुआलालंपुर में संपन्न हुए सोलहवें कॉमनवेल्थ खेलों में प्रसिद्ध निशानेबाज जसपाल राणा को कितने मेडल मिले थे? ऑप्शन ए एक मेडल, ऑप्शन बी एक सिल्वर मेडल, ऑप्शन सी दो गोल्ड और दो सिल्वर मेडल, ऑप्शन डी कोई भी मेडल नहीं। सही जवाब उस समय के दृष्टिकोण से ऑप्शन सी दो गोल्ड और दो सिल्वर। नेक्स्ट सवाल, अड़तीसवां सवाल, विंबलडन चैंपियनशिप किस खेल से संबंधित है? Option A badminton, option B cricket, option C football, option D tennis. सही जवाब ऑप्शन डी टेनिस। उनचालीसवां सवाल, संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान सेक्रेटरी जनरल कौन है? Boutros Boutros Ghali, option B Kofi Annan, option C Perez de Cuellar, option D U Thant. उस समय के दृष्टिकोण से कोफी अन्नान वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान सेक्रेटरी है एंटोनियो गुटेरेस। एंटोनियो गुटेरेस। चलिए नेक्स्ट सवाल, चालीसवां सवाल, एपीजे अब्दुल कलाम को सम्मानित किया गया। Option A Padmashri, option B Padma Bhushan, option C Arjun पुरस्कार, ऑप्शन डी भारत रत्न। सही जवाब ऑप्शन डी भारत रत्न। इकतालीसवां सवाल, विश्व प्रसिद्ध थार रेगिस्तान किस राज्य में स्थित है? Option A Bihar Uttar Pradesh, option B Rajasthan, option C Bihar, option D Andhra Pradesh. सही जवाब ऑप्शन बी राजस्थान। भारत भारतीय राष्ट्रीय पशु है। ऑप्शन ए गाय, ऑप्शन बी बाघ, ऑप्शन सी हाथी, ऑप्शन डी हिरन। सही जवाब ऑप्शन बी बाघ। नेक्स्ट सवाल, श्वेत क्रांति किस चीज़ के उत्पादन से संबंधित है? ऑप्शन ए दूध, ऑप्शन बी चाय, ऑप्शन सी चीनी, ऑप्शन डी कॉफ़ी। सही जवाब ऑप्शन ए दूध। चालीसवां सवाल, नील नदी गिरती है। ऑप्शन ए काला सागर में, ऑप्शन बी हिंद महासागर में, ऑप्शन सी भूमध्य सागर में, ऑप्शन डी अरब सागर में। सही जवाब ऑप्शन सी भूमध्य सागर में। नेक्स्ट सवाल, निम्नांकित में से कौन सा स्थान सर्वाधिक वर्षा के लिए प्रसिद्ध है? Option A Bikaner, option B Cherrapunji, option C Patna, option D Tripura. सही जवाब चेरापूंजी। उस समय के दृष्टिकोण से वर्तमान संदर्भ में मेघालय राज्य में ही स्थित मासिनराम भारत में सर्वाधिक वर्षा के लिए विख्यात है। मासिनराम, मासिनराम। चलिए नेक्स्ट सवाल, छियालीसवां सवाल, कोचिन प्रसिद्ध है। ऑप्शन ए जहाज निर्माण के लिए, ऑप्शन बी स्टेनलेस स्टील निर्माण के लिए, ऑप्शन सी छोटी कारों के निर्माण के लिए, ऑप्शन डी हवाई जहाज निर्माण के लिए। सही जवाब ऑप्शन ए जहाज निर्माण के लिए। सैंतालीसवां सवाल, काला सागर किस देश के दक्षिण में स्थित है? Option A France, option B रूस, option C Turkey, option D England. सही जवाब ऑप्शन बी रूस। अड़तालीसवां सवाल, इंदिरा गांधी नहर किस राज्य में निर्मित की गई है? Option A Bihar, option B Gujarat, option C Haryana, option D Rajasthan. सही जवाब ऑप्शन डी राजस्थान। नेक्स्ट सवाल, हजारीबाग तथा मुंगेर किन खानों के लिए प्रसिद्ध है? Option A copper, option B gold, option C mica, option D silver. सही जवाब ऑप्शन सी माइका। भारत में आलू कौन लाए थे? Option A Arya, option B Dutch, option C फ्रांसीसी, ऑप्शन डी पुर्तगाली। सही जवाब ऑप्शन डी पुर्तगाली।
सवाल है, चार किलोमीटर प्रति घंटा की वेग से बारिश ऊर्ध्वाधरतः नीचे की ओर गिर रही है। प्रति घंटा तीन किलोमीटर के वेग से एक आदमी सीधे रास्ते पर गति कर रहा है तो आदमी के सापेक्ष बारिश की अपेक्षित गति प्रति घंटा है। ऑप्शन ए सात किलोमीटर, ऑप्शन बी छः किलोमीटर, ऑप्शन सी पाँच किलोमीटर, ऑप्शन डी चार किलोमीटर। सही जवाब आप बनाएंगे, मिलाएंगे, सही जवाब ऑप्शन सी पाँच किलोमीटर। नेक्स्ट सवाल, समान त्वरण से गति करते हुए एक कण पाँचवें एवं नौवें सेकंड में क्रमशः सात दशमलव पाँच सेंटीमीटर एवं नौ दशमलव पाँच सेंटीमीटर की दूरी भ्रमण करता है। इसके त्वरण बराबर है। ऑप्शन ए दो बटा पाँच सेंटीमीटर प्रति सेकंड प्रति सेकंड के, ऑप्शन बी एक बटा दो सेंटीमीटर प्रति सेकंड प्रति सेकंड के, ऑप्शन सी एक बटा चार सेंटीमीटर प्रति सेकंड प्रति सेकंड के, ऑप्शन डी एक सेंटीमीटर प्रति सेकंड प्रति सेकंड के। सही जवाब मिलाएंगे आप ऑप्शन बी एक बटा दो सेंटीमीटर प्रति सेकंड प्रति सेकंड के। तिरपनवा सवाल, एक वस्तु का जड़त्व की प्रत्यक्ष निर्भरता है। ऑप्शन ए द्रव्यमान पर, ऑप्शन बी वेग पर, ऑप्शन सी आयतन पर, ऑप्शन डी संवेग पर। सही जवाब ऑप्शन ए द्रव्यमान पर। नेक्स्ट सवाल, एक वस्तु का वजन अधिकतम होता है। ऑप्शन ए पृथ्वी के ध्रुवों पर, ऑप्शन बी पृथ्वी की भूमध्य रेखा पर, ऑप्शन सी पृथ्वी की सतह के सौ किलोमीटर नीचे, ऑप्शन डी पृथ्वी की सतह के सौ किलोमीटर ऊपर। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए पृथ्वी के ध्रुवों पर। नेक्स्ट सवाल न्यूमेरिकल है, सौ किलोमीटर दूरी पर दो रेलगाड़ियां ए एवं बी परस्पर की ओर पचास किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है। रेलगाड़ी ए अठारह किलोमीटर प्रति घंटा से त्वरित होती है एवं रेलगाड़ी बी अठारह किलोमीटर प्रति घंटा प्रति घंटा से मंदित होती है। तो रेलगाड़ी ए की प्रारंभिक अवस्था से कितनी दूरी पर एक रेलगाड़ी दूसरे को पार कर सकेगी? ऑप्शन ए बत्तीस किलोमीटर, ऑप्शन बी पचास किलोमीटर, ऑप्शन सी पचपन किलोमीटर, ऑप्शन डी उनसठ किलोमीटर। बनाएंगे, मिलाएंगे इसे, सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी उनसठ किलोमीटर। एक व्यक्ति को पाँच मीटर दूरी पर आर पार एक भार को लेकर जाना है। अधिकतम कार्य की, किया जाता है जबकि वह ऑप्शन ए है एक नत समतल के ऊपर से उस भार को ठेलता है, ऑप्शन बी उस भारत को ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर उत्तोलित करता है एवं गमन करता है, सी एक क्षैतिज सतह पर उस भार को ठेलता है, ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी उस भारत को ऊर्ध्वाधरतः ऊपर की ओर उत्तोलित करता है एवं गमन करता है। संतावनवा सवाल, एक बस, एक कार एवं एक मोटरसाइकिल एक ही गतिज ऊर्जा में गति करते हैं। ब्रेक का प्रयोग द्वारा समान मंदन बल देते हुए उन तीनों को विरामावस्था में लाए जाते हैं। तीनों में से कौन कम दूरी पर रुकेगा? Option A bus, option B car, option C motorcycle, option D सभी तीनों समान दूरी पर। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी मोटरसाइकिल। नेक्स्ट सवाल, ध्वनि का वेग। ऑप्शन ए सूखी हवा से नमी हवा में कम है, ऑप्शन बी सूखी हवा से नमी हवा में अधिक है, ऑप्शन सी सूखी एवं नमी हवा दोनों में ही समान है, ऑप्शन डी माध्यम के घनत्व में स्वतंत्र है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी सूखी हवा से नमी हवा में अधिक है। उनसठवां सवाल, एक लड़, लक, लड़की बैठते हुए एक झूला झूल रही है। यदि वह लड़की झूले पर खड़ी हो जाती है तो झूलने का समय अवधि ऑप्शन ए बढ़ जाएगा, ऑप्शन बी घट जाएगी, ऑप्शन सी एक समान रहेगी, ऑप्शन डी कुछ नहीं कहे जा सकते। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी घट जाएगी। दो रेल संधियों के बीच अंतराल रखा जाता है। ऑप्शन ए पृष्ठीय विस्तार को समायोजित करने के लिए, ऑप्शन बी रेल के आयतन विस्तार को समायोजित करने के लिए, ऑप्शन सी जब रेल गुजरती है तब वर्धित दाब को निभाने के लिए, ऑप्शन डी रेखीय विस्तार को समायोजित करने के लिए। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी रेखीय विस्तार को समायोजित करने के लिए। इकसठ सवाल, एक चमकते धातु के फलक जिसमें एक खुरेदार काले धब्बे हैं को लगभग 1400 के तक गर्म किया जाता है एवं तुरंत एक अंधेरे कमरे में लाया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही होगा? ऑप्शन ए फलक के और सभी जगह की अपेक्षा धब्बा उज्ज्वलतर दिखाई देगा, ऑप्शन बी धब्बा और भी ज़्यादा काला दिखाई देगा, ऑप्शन सी धब्बा एवं फलक समान उज्ज्वलता दिखाई देगा, ऑप्शन डी अंधकार कमरा में धब्बा एवं फलक दृश्यमान नहीं होगा। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए फलक की ओर और सभी जगह की अपेक्षा धब्बा उज्ज्वलतर दिखाई देगा। नेक्स्ट सवाल, बासठवां सवाल, कई वस्तुएँ अधिक निम्न तापक्रम पर अपने वैद्युतीय प्रतिरोध खो बैठती है, इन वस्तुओं को कहते हैं सुचालक, ऑप्शन बी अर्धचालक, ऑप्शन सी अतिचालक, ऑप्शन डी परावैद्युत। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी अतिचालक। यदि किसी तत्व में विद्युत धारा को दुगना किया जाता है तो उत्पादित ऊष्मा ऑप्शन ए दुगनी होती है, ऑप्शन बी चौगुनी होती है, ऑप्शन सी आठ गुना होता है, ऑप्शन डी अपवर्तित रहती है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी चौगुनी होती है।
नेक्स्ट सवाल, एक दो सौ बीस वोल्ट पचास वाट के विद्युत बल्ब को 22 घंटे जलाया जाता है, किलो वाट घंटा में ऊर्जा की खपत है। ऑप्शन ए एक दशमलव जीरो, ऑप्शन बी एक दशमलव दो, ऑप्शन सी जीरो दशमलव पाँच, ऑप्शन डी एक दशमलव एक। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी एक दशमलव एक। नेक्स्ट सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा कण एक परमाणु के द्रव्यमान को निर्धारित करता है? ऑप्शन ए प्रोटॉन एवं इलेक्ट्रॉन, ऑप्शन बी न्यूट्रॉन एवं प्रोटॉन, ऑप्शन सी न्यूट्रॉन एवं इलेक्ट्रॉन, ऑप्शन डी केवल प्रोटॉन। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी न्यूट्रॉन एवं प्रोटॉन। नाभिकीय रिएक्टरों में भारी जल का प्रयोग होता है। ऑप्शन ए विखंडन को पैदा करने के लिए, ऑप्शन बी द्वैत न्यूट्रॉनों को गति को कम करने के लिए, ऑप्शन सी न्यूट्रॉनों को अवशोषित करने के लिए, ऑप्शन डी रिएक्टर से बॉयलरों तक ऊर्जा के स्थानांतरण के लिए। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी द्रुत न्यूट्रॉनों को गति को कम करने के लिए। नेक्स्ट सवाल, सड़सठवां सवाल, पृथ्वी की पर्पटी में सबसे बाहुल्य तत्व है। Option A silicon, option B nitrogen, option C oxygen, option D aluminium. सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी ऑक्सीजन। न्यूट्रॉन की खोज करने वाले थे। Option A J J Thomson, option B G T Seaborg, option C James Chadwick, option D E Rutherford. सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी जेम्स चैडविक। इसे इस तरह याद रख सकते हैं, ईटा पर नाच, ई से इलेक्ट्रॉन, टी से टॉमसन, प से प्रोटॉन, र से रदरफोर्ड, न से न्यूट्रॉन, च से चैडविक। नेक्स्ट सवाल, उनहत्तरवां सवाल, तत्वों जिनमें विभिन्न नाभिकीय आवेश हैं परंतु समान द्रव्यमान संख्या है कहते हैं। ऑप्शन ए समस्थानिक, ऑप्शन बी समावयव, ऑप्शन सी समन्यूट्रॉनिक क्रमरक्षी, ऑप्शन डी समभारिक। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी समभारिक। केंद्रक का इसके न्यूक्लियॉन से गठन में होता है। ऑप्शन ए द्रव्यमान में घटाव, ऑप्शन बी द्रव्यमान में बढ़ोतरी, ऑप्शन सी द्रव्यमान में कोई परिवर्तन नहीं, ऑप्शन डी द्रव्यमान में बढ़ोतरी या घटाव। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए द्रव्यमान में घटाव। नेक्स्ट सवाल, निम्नलिखित में से किसका उच्चतम गलनांक है? Option A helium, option B N A C L, option C N H three, option D C H C L three. सही जवाब हो जाएगा option B N A C L. निम्नलिखित में से जलीय घोल से होकर एक विद्युत धारा को प्रभावित किया जाता है, कौन सा विखंडित होगा? Option A urea, option B glucose, option C silver nitrate, option D benzene. सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी सिल्वर नाइट्रेट।
तिहत्तरवां सवाल, ऑक्जेलिक अम्ल घोल के विरुद्ध कॉस्टिक सोडा घोला का घोल का अनुमापन के लिए अच्छा सूचक है। Option A methyl orange, option B methyl red, option C fluorescein, option D phenolphthalein. सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी फेनाल्फथैलिन। नेक्स्ट सवाल, चौहत्तरवां सवाल, यदि एक लौह तार को कॉपर सल्फेट के घोल में रखा जाता है तो ऑप्शन ए तांबा अवक्षेपित होगा, ऑप्शन बी लौह अवक्षेपित होगा, ऑप्शन सी लौह एवं तांबा दोनों ही अवक्षेप अवक्षेपित होंगे, ऑप्शन डी कोई प्रतिक्रिया नहीं होगी। सही जवाब ऑप्शन ए तांबा अवक्षेपित होगा। नेक्स्ट सवाल, जल के क्वथनांक को डैश के तापक्रम के रूप में परिभाषित किया जाता है। ऑप्शन ए जल का वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर है, ऑप्शन बी बुलबुले का गठन, ऑप्शन सी वाष्प का निष्कासन, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए जल का वाष्प दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर है। नेक्स्ट सवाल, जब किसी घोल को एक अर्धपारगम्य द्वारा उसके विलायक से पृथक किया जाता है तब इस घटना को कहते हैं। Option A plasmolysis, option B उत्प्रेरण, ऑप्शन सी परासरण, ऑप्शन डी विसरण। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी परासरण। जब स्नेहक कोलॉइडी को जाना जाता है, ऑप्शन ए जल स्नेही के रूप में, द्रव स्नेही के रूप में, ऑप्शन सी द्रव विरोधी के रूप में, ऑप्शन सी जल विरोधी के रूप में। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी द्रव स्नेही के रूप में। नेक्स्ट सवाल, पुरातात्विक खोज को दिनांकित करने में निम्नलिखित में से कौन से तत्व के समस्थानिक का प्रयोग होता है? Option A uranium, option B carbon, option C hydrogen, option D nitrogen. सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी कार्बन। एक रेडियोधर्मी समस्थानिक की अर्ध आयु 20 दिन है। यदि वस्तु का 100 ग्राम लिया जाता है तो 40 दिनों के बाद अवशिष्ट समस्थानिक का वजन है। ऑप्शन ए 25 ग्राम, ऑप्शन बी दो दशमलव पाँच ग्राम, ऑप्शन सी 50 ग्राम, ऑप्शन डी पाँच दशमलव जीरो ग्राम। सही जवाब बनाएंगे ऑप्शन ए 25 ग्राम। नेक्स्ट सवाल, इलेक्ट्रॉन की हानि उपचयन है। एक सेल के एनोड पर जो प्रक्रम होता है उसे कहते हैं। ऑप्शन ए उपचयन, ऑप्शन बी अपचयन, ऑप्शन सी उपचयन अपचयन दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। सही जवाब ऑप्शन ए उपचयन। नेक्स्ट सवाल, निम्नलिखित में से कौन सबसे अधिक धन विद्युत तत्व है? Option A sodium, option B lithium, option C potassium, option D caesium. सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी सीजियम।
शुष्क बर्फ है। ऑप्शन ए ठोस बर्फ, ऑप्शन बी ठोस कार्बन डाइऑक्साइड, ऑप्शन सी ठोस सल्फर डाइऑक्साइड, ऑप्शन डी ठोस बेंजीन। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। हीरा है। Option A S I O two, option B A L two O three, option C A L two O three और एस आई ओ टू का मिश्रण, ऑप्शन डी शुद्ध कार्बन। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी शुद्ध कार्बन। एक जीवाणु कोशिका प्रति मिनट में एक बार विभाजित होती है। यदि यह एक प्याला को भर्ती करने में एक घंटा लेता है तो आधा प्याला को भर्ती करने में कितना समय लेगा? ऑप्शन ए साठ मिनट, ऑप्शन बी उनतीस मिनट, ऑप्शन सी तीस मिनट, ऑप्शन डी उनसठ मिनट। सही जवाब हो जाएगा, मिलाइए आप लोग, ऑप्शन डी उनसठ मिनट। नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करने में समर्थ एक मुक्त जीवित जीवाणु है। Option A Rhizobium, option B Azotobacter, option D Clostridium, option D Streptococcus. सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी अजोटोबैक्टर। छियासी, फफूंदी में संचित खाद्य पदार्थ है। ऑप्शन ए श्वेतसार, option B glycogen, option C lignin, option D glycogen एवं तेल की गोलिका। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी ग्लाइकोजन एवं तेल की गोलिका। अफीम पाया जाता है। ऑप्शन ए कॉफिया एराबिका में, ऑप्शन बी कैनाबिस सेटाइवा से, ऑप्शन सी थिया सिनेसिस से, ऑप्शन डी पपावर सोमनीफेरम से। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी पपावर सोमनीफेरम से। नेक्स्ट सवाल, प्रकाश संश्लेषण में पहला सोपान है। Option A N A D P H two का बनना, ऑप्शन बी ए टी पी का बनना, ऑप्शन सी प्रकाश के एक फोटोन द्वारा हरित लवक का एक इलेक्ट्रॉन का उत्तेजन, ऑप्शन डी जल का प्रकाश अपघटन। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी जल का प्रकाश अपघटन। निम्नांकित में से कौन सा ग्लाइकोलिसिस एवं क्रेब चक्र के बीच की कड़ी है? ऑप्शन ए फोस्फोएनोल पाइरुविक अम्ल, ऑप्शन बी फ्यूमरिक अम्ल, ऑप्शन सी साइट्रिक अम्ल, ऑप्शन डी एसिटाइल सह एंजाइम ए। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी एसिटाइल सह एंजाइम ए। नब्बे, भारत में सबसे बड़ा सर्पेंटेरियम है। ऑप्शन ए कोलकाता में, ऑप्शन बी मुंबई में, ऑप्शन सी पालमपुर में, ऑप्शन डी चेन्नई में। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए कोलकाता में। नेक्स्ट सवाल, पक्षियों की हड्डियां हैं। ऑप्शन ए ठोस, ऑप्शन बी मजबूत एवं ठोस, ऑप्शन सी वातिल, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। सही जवाब ऑप्शन सी वातिल।
नेक्स्ट सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का राष्ट्रीय पक्षी है? ऑप्शन ए कबूतर, ऑप्शन बी मोर, ऑप्शन सी कोयल, ऑप्शन डी मैना। सही जवाब ऑप्शन बी मोर। मानव मूत्र से सामान्यतः कौन सा विटामिन का उत्सर्जन होता है? Option A vitamin A, option B vitamin C, option D vitamin K, option D इनमें से कोई नहीं। सही जवाब हो जाएगा option B vitamin C. Next सवाल, विटामिन बी सिक्स की कमी से मानव में होता है? ऑप्शन ए रक्तस्राव, option B rickets, option C रक्ताल्पा, option D काली जीभा बीमारी। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी रक्ताल्पा। लार परिवर्तित करता है? ऑप्शन ए ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में, ऑप्शन बी वसा को वसा अम्ल में, ऑप्शन सी प्रोटीन को एमिनो अम्ल में, ऑप्शन डी श्वेत सागर को माल्टोज में। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी श्वेत सार को माल्टोज में। पेप्सिन एक उदाहरण है ऑप्शन ए एंजाइम का, ऑप्शन बी हार्मोन का, ऑप्शन सी विटामिन का, ऑप्शन डी खनिज का। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए एंजाइम का। नेक्स्ट सवाल, पित्त रस का मुख्य कार्य है प्रोटीन के पाचन को नियंत्रित करना, ऑप्शन बी प्रोटीनों को पाचन के लिए पायस बनाना, ऑप्शन सी वसा का पाचन के लिए पायस बनाना, ऑप्शन डी वसाओं को एंजाइम द्वारा पाचन करवाना। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी वसाओं को एंजाइम द्वारा पाचन करवाना। एक स्वाभाविक मानव एक मिनट में श्वास लेता है, ऑप्शन ए पाँच से चालीस बार, ऑप्शन बी बीस से पच्चीस बार, ऑप्शन सी चौदह से अठारह बार, ऑप्शन डी बाईस से पच्चीस बार। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी चौदह से अठारह बार। आप प्रथम विश्व युद्ध उन्नीस सौ चौदह उन्नीस सौ अठारह से भी इसको पकड़ सकते हैं। चलिए नेक्स्ट सवाल, निम्नलिखित में से किसका रक्त नहीं है तब भी श्वसन करता है? ऑप्शन ए तिलचट्टा, ऑप्शन बी मछली, option C hydra, option D केचुआ। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी हाइड्रा। नेक्स्ट सवाल, आयोडीन के चयनात्मक संरक्षण होता है? ऑप्शन ए थायराइड में, ऑप्शन बी थाइमस में, ऑप्शन सी यकृत में, ऑप्शन डी पीयूष ग्रंथि में। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए थायराइड में। चलिए वीडियो की समाप्ति करते हैं। धन्यवाद। आप सभी लोग मूल्यांकन करके और कमेंट करेंगे कितना सही हुआ है। धन्यवाद।